बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि Demat account कहाँ खोलना चाहिए। शेयर खान, zerodha, अपस्टॉक्स जैसे बहुत सारे ऑप्शंस पे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज जानेंगे कि कौन सी सबसे अच्छी चॉइस होगी डीमैट और Trading account खोलने के लिए, और साथ ही इस वीडियो के एंड में जानेंगे कि कैसे ऑनलाइन बिना किसी ऑफिस जाए आप अपना फुल KYC कर सकते हैं, ताकि Mutual Fund या share के निवेश में किसी तरह का कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो। तो किसी भी ब्रोकरेज में अकाउंट खुलवाने से पहले तीन चीजें हमारे दिमाग में आती हैं। उस अकाउंट में और हमने जो निवेश किया है उसकी सेफ्टी को लेकर चिंता होती है। दूसरा, ब्रोकरेज चार्जेस और जो एनुअल चार्जेस होते हैं उसको लेके हम जानना चाहते हैं कि वो कम से कम रहें। और तीसरा, टेक्नोलॉजी अच्छी होनी चाहिए, इन्वेस्ट करना आसान और कन्वीनियंट होना चाहिए। तो इन तीनों पैरामीटर्स में आज हम कंपेयर करेंगे और फिर डिसाइड करेंगे कि कौन सा ब्रोकरेज है बेस्ट। तो पहले बात करते हैं सेफ्टी की। वैसे तो सारे ब्रोकर्स को सेबी रेगुलेट करता है, सभी को एनएससी और बीएसई से लाइसेंस मिलता है, और यही चीज का फायदा उठा के हर छोटा broker आपको ये बोलेगा कि हम भी सेबी रेगुलेटेड हैं या हम भी एनएससी बीएसई से रेगुलेटेड हैं, मतलब हम भी उतने ही सेफ हैं। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। जैसे हर लाइसेंस्ड यूनिवर्सिटी, रजिस्टर्ड यूनिवर्सिटी या स्कूल अच्छा नहीं होता, वैसे ही हर रजिस्टर्ड सेबी broker या एनएससी से रजिस्टर्ड broker भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि रेगुलेशन ये इंश्योर नहीं करता कि आपका पैसा सेफ है कि नहीं। जैसे कुछ हफ्तों पहले दिल्ली के एक broker ने डिफॉल्ट कर दिया, यानी कि वो दिवालिया हो गया, उसके पास लोगों को लौटाने के लिए पैसे नहीं बचे। तो ऐसे में सिर्फ सेबी या स्टॉक एक्सचेंज से रजिस्ट्रेशन होना काफी नहीं है। तो सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए जरूरी है कि हम इंडिया के बड़े ब्रोकर्स से जुड़े रहें। कोई छोटे मोटे broker से अगर जुड़ेंगे तो हो सकता है आपको ब्रोकरेज पे दाम बहुत अच्छा मिले, वो फ्री में आपका अकाउंट भी खोल देंगे, आपको अच्छी से अच्छी सर्विस देने का वादा भी कर देंगे, लेकिन अगर वो बैंकरप्ट हो गए तो पैसा वसूलने में बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो सेफ्टी का ध्यान रखें, रेप्यूटेड और बड़े ब्रोकर्स से ही जुड़े रहें। इसीलिए आज के इस वीडियो में हम केवल टॉप फाइव ब्रोकर्स पे ही ध्यान देंगे, उन्हीं को कंपेयर करेंगे। अब बात करते हैं चार्जेस की। यूजुअली डीमैट और Trading account में आपको तीन तरह के चार्जेस लगते हैं। पहला होता है अकाउंट ओपनिंग चार्ज, जो कि केवल एक बार आपको देना पड़ता है। दूसरा होता है ईयरली मेंटेनेंस चार्ज, और तीसरा होता है ब्रोकरेज। तो अब बात करते हैं अकाउंट ओपनिंग चार्ज की। मुझे याद है कि आज से पांच साल पहले जब मैंने अपना demat account खुलवाया था तो मुझे कुछ छह हजार रुपए देने पड़े थे, केवल अकाउंट ओपनिंग का चार्ज था। और आज तीन सौ, चार सौ, पांच सौ रुपए में अकाउंट खुल जाते हैं। तो पिछले कुछ सालों में इस कॉस्ट में भारी गिरावट आई है। अभी भी कुछ बैंक्स और कुछ बहुत पुराने ब्रोकर्स हैं जो हजारों में चार्ज लेते हैं, जिसकी कोई जरूरत है नहीं, वो बहुत ओवर चार्ज कर रहे हैं और उनके पास जाने की जरूरत नहीं है। वैसे ही ये जो हजारों रुपए में अकाउंट खोलते हैं, इनका ईयरली मेंटेनेंस चार्ज भी कई बार सात सौ, आठ सौ या कुछ हजार रुपए होता है। तो हर साल चाहे आप ट्रेडिंग करें या ना करें, चाहे आप एक भी share खरीदें या ना खरीदें, ये चार्ज, ईयरली मेंटेनेंस चार्ज तो आपको देना ही है।
इसीलिए इस चार्ज का कम होना भी जरूरी है। और अब बात करते हैं सबसे जरूरी चार्ज की, ब्रोकरेज। तो कुछ साल पहले तक, इनफैक्ट आज भी जो पुराने ब्रोकर्स हैं वो परसेंटेज चार्ज लेते हैं, यानी कि अगर आपने दस हजार के share खरीदे तो आधा परसेंट उनका ब्रोकरेज हो गया, यानी कि पचास रुपए वो ब्रोकरेज ले लेंगे। तो ऐसे में साल भर में जब आप कई बार ट्रांजैक्शंस करते हैं तो आपको पता भी नहीं चलता कि कई हजार रुपए का तो सिर्फ आप ब्रोकरेज दे देते हैं। तो इसीलिए इस कॉस्ट को बचाना बहुत जरूरी है। और ये जो बैंक्स हैं या जो ट्रेडिशनल ब्रोकर्स हैं वो आपको ये कह के ज्यादा ब्रोकरेज लेते हैं कि हम आपको फुल सर्विस देंगे। अब वो फुल सर्विस के नाम पे क्या होता है? पहला, वो आपको रोज स्टॉक टिप्स भेज देंगे, रोज कई सारी स्टॉक टिप्स। उनका मकसद आपकी मदद करना नहीं है, उनका मकसद ये है कि वो स्टॉक टिप्स अगर आपको फ्री में भेजेंगे तो आप ललचाएंगे कि चलो इन्वेस्ट करता हूं और उनका ब्रोकरेज बढ़ेगा। तो वो आपको स्टॉक टिप्स केवल अपनी ब्रोकरेज बढ़ाने के लिए देते हैं। दूसरा, वो आपको बोलेंगे कि आप फोन में ट्रेड कर सकते हैं या फिर कोई भी दिक्कत आए तो आप ब्रांच आके हम उसको सॉल्व कर देंगे। तो फोन में ट्रेड की भी आजकल ज्यादा जरूरत नहीं है। पहले ये जरूरी होता था जब इंटरनेट अच्छा नहीं था, मोबाइल ऐप्स अच्छी नहीं थी, तो फोन से ट्रेड करने की सहूलियत होना अच्छा रहता था। आजकल तो इस फैसिलिटी का कोई मतलब नहीं है। और इसीलिए आपका सबसे जरूरी फोकस अब होना चाहिए कि ब्रोकरेज कम से कम हो ताकि आपकी ईयरली सेविंग्स हो सके। अगर आप आधा परसेंट ब्रोकरेज दे रहे हैं, जो कि ज्यादातर फुल सर्विस broker आज भी चार्ज करते हैं, तो मतलब खरीदने पे आधा परसेंट, बेचने पे आधा परसेंट, एक परसेंट तो आप सीधा सीधा माइनस में हो गए। तो इस कॉस्ट को बचाना बहुत जरूरी है। और इसीलिए आजकल आए हैं discount brokers, जिनके बहुत ज्यादा फिजिकल ऑफिसेज नहीं हैं, जो आपको फोन पे सपोर्ट नहीं देंगे, लेकिन उनकी ऐप बहुत अच्छी है, आप ऐप से ट्रेड करिए। अगर आपने इक्विटी की डिलीवरी ले ली, यानी कि आप share को खरीद के अगर अपने demat account में रख रहे हैं, तो जीरो ब्रोकरेज लगती है कई discount brokers में। तो जी हाँ, जीरो ब्रोकरेज। इसके ऊपर कुछ गवर्नमेंट टैक्सेस, कुछ टर्नओवर चार्जेस लगते हैं जो एनएससी, सेबी और गवर्नमेंट लेती है, लेकिन ये जो discount brokers हैं ये आपसे एक रुपया भी नहीं लेते अगर आप share की डिलीवरी ले रहे हैं तो। तो एक तरह से ये discount brokers इस ब्रोकिंग इंडस्ट्री में गेम चेंजर की तरह आए हैं। अचानक से हम सबके लिए इन्वेस्ट करने की, ट्रेड करने की कॉस्ट बहुत कम हो गई है, जितनी पहले कभी नहीं थी। तो ये सबसे अच्छा समय है share मार्केट में एंटर होने का, क्योंकि कॉस्ट कम हो गई है, investing आसान हो गई है, अकाउंट ओपनिंग बहुत आसान हो गई है। और इसके थ्रू अपन आते हैं तीसरे पॉइंट पे, कन्वीनियंस और इन्वेस्ट करने में आसानी। देखिए, पहले आपको डीमैट खुलवाना होता था तो ऑफिसेस के चक्कर या फिर उनकी तरफ से कोई एजेंट आपके पास आ रहा है, लंबा चौड़ा पेपर वर्क। लेकिन अब अकाउंट ओपनिंग पूरी तरीके से पेपरलेस है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं और पेपर वर्क भी काफी कम हो गया है। आपको केवल डॉक्यूमेंट्स की फोटो खींच के भेजनी है, अकाउंट ओपनिंग फास्ट हो गई है, तीन चार दिन में हो सकता है आपका अकाउंट खुल जाए।
और उसके बाद investing भी काफ़ी आसान है। एक मोबाइल ऐप डाउनलोड करना है और तेज़ी से, बहुत सेफली और बहुत सिंपल तरीके से आप investing कर पाएंगे, क्योंकि investing ऐप्स भी बहुत ईजी टू यूज़ हो गई है, कोई भी उसे आसानी से यूज़ कर पाता है। तो आज मैंने कहा था कि हम टॉप फाइव ब्रोकर्स में से ही चुनेंगे। देखिए, सबसे ज़्यादा अकाउंट्स हैं आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ में, लेकिन वो शायद सबसे ज़्यादा ब्रोकरेज लेने वाली कंपनियों में से एक है। सेकेंड है एचडीएफसी, उसका भी ब्रोकरेज काफ़ी हाई है। थर्ड है zerodha, फोर्थ है एक्सिस और पांचवा है शेयर खान। तो इन टॉप फाइव इंडिया के ब्रोकर्स में केवल एक discount broker है जो टॉप फाइव में है, तो उस पर हम रिलाय कर सकते हैं क्योंकि लाखों लोग उसे यूज कर रहे हैं। तो हमें ये पता है कि कल को वो हमारा पैसा लेके भागेगी नहीं, बहुत रेप्यूटेड इन्वेस्टर्स उसमें इन्वेस्टेड हैं, तो उससे ट्रस्ट आता है। मैं पर्सनली भी zerodha ही यूज करता हूं, तो आप भी उसे यूज कर सकते हैं क्योंकि इक्विटी में डिलीवरी बिल्कुल फ्री है। इंट्राडे और एफ एंड ओ हालांकि मैं रिकमेंड नहीं करता, लेकिन फिर भी लोग करते हैं। उसकी कॉस्ट भी एक फ्लैट चार्ज है बीस रुपए, यानी कि आप एक रुपए की ट्रेडिंग करें या एक करोड़ की, आपको बीस रुपए से ऊपर का पैसा नहीं देना है। तो ऐसे में आपको पता रहता है कि आप कितनी फीस दे रहे हैं और आपके साथ ट्रांसपेरेंसी रहती है। zerodha में अकाउंट ओपनिंग चार्ज लगभग पांच सौ रुपए है और ईयरली मेंटेनेंस कुछ दो सौ या तीन सौ रुपए है। इसके अलावा और कोई चार्ज नहीं है। तो अगर आप भी zerodha में अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अकाउंट ओपनिंग का लिंक मिल जाएगा, जहां आप इंस्टेंटली ऑनलाइन अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। कई लोग मुझसे ये पूछते हैं कि sir Zerodha power of attorney मांगता है, वो देना सेफ है कि नहीं। देखिए, पावर ऑफ अटॉर्नी के बिना आप अपना share demat account से निकाल नहीं पाएंगे, क्योंकि demat account एक सरकारी एजेंसी मेंटेन करती है। तो अगर आपके broker के पास आपका पावर ऑफ अटॉर्नी नहीं है, तो आप जब अपनी ऐप में बोलेंगे कि मुझे ये share सेल करना है, जब आप सेल ऑर्डर देंगे तो आपका broker जब वो सरकारी एजेंसी से share निकालना चाहेगा तो वो एजेंसी उसे निकालने नहीं देगी, वो बोलेगी कि दिखाओ पावर ऑफ अटॉर्नी कहाँ है। इसलिए पावर ऑफ अटॉर्नी देना जरूरी है। तो वो पावर ऑफ अटॉर्नी आपको ईमेल पे आ जाएगी, उसका प्रिंट निकाल के साइन करके आपको कोरियर करना होगा। तो बस ये कोरियर वाला काम थोड़ा फिजिकल है, बाकी प्रोसेस पूरी तरीके से ऑनलाइन है। और अब जानते हैं तो ये Mutual Fund जो खरीदते हैं उनके लिए भी बहुत काम का है कि ऑनलाइन जो अलग-अलग Mutual Fund प्लेटफॉर्म है या Mutual Fund वेबसाइट्स हैं, वहां से अगर KYC करवाई जाए तो वो ई KYC होती है। ई KYC यानी कि आप एक Mutual Fund में साल भर में पचास हजार रुपए लगा सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं। और अगर आपको full KYC करनी हो, यानी कि आप पे कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो, आप जितने share खरीदना चाहें खरीदें, जितने Mutual Fund खरीदना चाहें खरीदें, इसको सी KYC कराना बोलते हैं। उसको कराने के लिए या तो बैंक के ऑफिस या फिर कैम्प्स, कार्वी, इस तरीके की एजेंसीज के ऑफिस के चक्कर लगाने पड़ते थे। तो ये एक और फायदा है जो लोग Mutual Fund में निवेश करना चाहते हैं कि आप zerodha से एक demat account खुलवा लीजिए, और क्योंकि जब आप demat account खुलवाएंगे तो आपकी KYC भी, full KYC अपने आप ऑनलाइन हो जाएगी वेब कैम या मोबाइल कैमरे के जरिए। तो आपको अगर full KYC भी करवानी है तो भी zerodha का अकाउंट खुलवाना एक अच्छा ऑप्शन है। इससे आपको ऑफिस में जाके फिजिकल पेपर वर्क नहीं करना पड़ेगा। और साथ ही zerodha से भी आप डायरेक्ट Mutual funds खरीद सकते हैं केवल पचास रुपए की फीस देके। तो आपके stocks और Mutual funds दोनों एक ही अकाउंट में हो जाएंगे और इसके साथ ही आपका पूरा KYC ऑनलाइन हो जाएगा। एक और जरूरी चीज, कई बार कई लोगों ने मुझे कहा है कि सर हमारा पैसा तो कट जाता है लेकिन अकाउंट नहीं खुल रहा क्योंकि पैन या आधार में कुछ नाम में मिसमैच है या ऐसा कुछ। तो ऐसे में घबराने की जरूरत नहीं है, दो तीन दिन के अंदर zerodha की टीम आपको कॉल करेगी और जो भी प्रॉब्लम होगी उसे सॉल्व कर जाएगी। तो पैसा कट गया, अकाउंट नहीं खुला, इसके लिए घबराने की जरूरत नहीं है, थोड़ा पेशेंस रखें। तो अब डीमैट और Trading account तो आपने खुलवा लिया, लेकिन share खरीदने कौन से हैं, कौन से share हैं मेरे पास, कैसे जानेंगे आप? वो जान सकते हैं आप मेरी पोर्टफोलियो को देख के। अगर आप देखना चाहते हैं कि कौन से शेयर्स हैं मेरे पास, कौन से share खरीद बेच रहा हूं मैं, इस जानकारी को अगर आप चाहते हैं रेगुलरली आपके ईमेल पे, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरी पोर्टफोलियो को। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो को लाइक जरूर करें और अब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से दबा दीजिए सब्सक्राइब बटन को और बेल आइकन को। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे वीडियोस। तब तक के लिए this is pranjal kamra signing off, bye bye.